खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India time 24 news में आपके साथ दीपक। भारत में किसी अपराधी को उसके जघन्यतम अपराध के लिए फांसी दी जाती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया के अलग-अलग देशों में किन तरीकों से सजाए मौत दी जाती है? चलिए हम आपको बताते हैं कि दुनिया के अलग-अलग देशों में किस तरह से सजाए मौत दी जाती है। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट में फांसी की सजा को लेकर कई बार जनहित याचिका भी दायर की गई है। इसे लेकर मांग की गई है कि गरिमापूर्ण मृत्यु के अधिकार को मौलिक अधिकार का दर्जा दिया जाए। मामले में याचिकाकर्ता का कहना है कि फांसी एक बेहद तकलीफदेह, दर्द देने वाला और लंबा तरीका है। इसकी जगह थोड़े समय में मौत की सजा देने के तरीके अपनाए जाएं। कोर्ट में दी गई अर्जी में याचिकाकर्ता अक्सर ये दलील देते हैं कि फांसी की सजा पाने वाले व्यक्ति को मृत घोषित करने में 40 मिनट तक का समय लगता है, जबकि गोली मारने में कुछ ही मिनट का समय लगता है, जबकि जहरीले इंजेक्शन से ये काम 5 से 9 मिनट में पूरा हो जाता है। ऐसे में सवाल उठता है कि भारत के अलावा दुनिया के दूसरे देशों में मौत की सजा को कैसे अंजाम दिया जाता है। दिखाएंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद, जल्द लौटते हैं।
भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट दिल्ली का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor C M Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आइए आपको बताते हैं कि दुनिया के अलग-अलग देशों में किस तरह से मौत की सजा दी जाती है। दुनिया भर में सिर्फ तिरपन देश ऐसे हैं जहां किसी अपराध के लिए मौत की सजा दी जाती है। बेशक भारत भी इन तिरपन देशों में शामिल है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के 142 देशों ने किसी भी तरीके से मौत की सजा का प्रावधान खत्म कर दिया है। इन देशों में अपराध चाहे कितना भी जघन्य क्यों ना हो, कोर्ट अपराधी को मौत की सजा नहीं दे सकता। धीरे-धीरे अन्य देश भी अपने यहाँ ये प्रावधान खत्म कर रहे हैं। 2015 में मडागास्कर, 2016 में बेनिन, 2017 में गिनिया और 2018 में बुर्किना फासो ने अपने यहाँ मौत की सजा का प्रावधान खत्म कर दिया है। आपको बता दें कि दुनिया में अट्ठावन देश सजाए मौत के लिए फांसी देते हैं, लेकिन सबसे अधिक तिहत्तर देशों में इस सजा को लागू करने के लिए गोली मारी जाती है, जिनमें से 45 देशों में फायरिंग स्क्वाड मौत की सजा को लागू करने का एकमात्र तरीका है। जहां तक फांसी का सवाल है तो भारत सहित 33 देशों में यह मृत्यु का एकमात्र तरीका है। छह देशों में स्टोनिंग यानी पत्थर मारकर यह दंड दिया जाता है, जबकि पांच देशों में इंजेक्शन देकर यह सजा दी जाती है और तीन देशों में सिर काटकर इस सजा को अंजाम दिया जाता है।
दुनिया में अट्ठावन देश मृत्युदंड देने के मामले में काफी सक्रिय माने जाते हैं, जबकि सत्तानवे देश इसके प्रावधान को समाप्त कर चुके हैं। बाकी देशों ने पिछले लगभग 10 सालों से किसी को मृत्युदंड नहीं दिया है या फिर वो केवल जंग के समय ही इसका इस्तेमाल करते हैं। अमेरिका में ही जहरीला इंजेक्शन देने के एक से ज्यादा तरीके हैं। आपको बता दें कि फायरिंग, फांसी, पथराव से अफगानिस्तान और सूडान में सजाए मौत दी जाती है, जबकि Bangladesh, Cameroon, Syria, Uganda, Kuwait, Iran और मिस्र में फायरिंग और फांसी से मौत की सजा दी जाती है। केवल फांसी से Bharat, Malaysia, Barbados, Botswana, Tanzania, Zambia, Zimbabwe और दक्षिण कोरिया में अपराधी को मृत्युदंड दिया जाता है। केवल फायरिंग से सजाए मौत देने वाले देशों में Yemen, Togo, Turkmenistan, Thailand, Bahrain, Chile, Ghana और अमरीनिया शामिल हैं, जबकि चीन में इंजेक्शन और फायरिंग से मौत की सजा दी जाती है और केवल इंजेक्शन से फिलीपींस में मृत्युदंड दिया जाता है। इसके अलावा अमेरिका में इलेक्ट्रोक्यूशन, गैस, फांसी और फायरिंग से अपराधी को सजाए मौत दी जाती है, जबकि सऊदी अरब में फांसी और सिर कलम करके मृत्युदंड दिया जाता है। तो आपने देखा कि किस तरह से दुनिया के अलग-अलग देशों में अपराधियों को मौत की सजा अलग-अलग तरीके से दी जाती है। इसी तरह की तमाम जानकारियां हम फिर लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India time 24 news. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।